काफ़ी पानी की भी बचत है और पैदावार में भी और क्वालिटी में भी इसमें फ़ायदा है। इसको मल्चिंग बोलते हैं और ये इसे एक तो इसे घास फूस है वो नहीं निकलता है।
अच्छा आ क्यों लगाई जा?
इसमें क्या है पच्चीस छब्बीस हज़ार से लेकर के चालीस पचास हज़ार रुपये तक अलग अलग कंपनी और अलग अलग वैरायटी का है उसमें। वो अगर आ जाता है तो उससे फ़सल बहुत ज़्यादा प्रभावित होती है।
के पहचान रहे भी जड़गांठ की?
चालीस से लेकर के साठ कुंटल तक एवरेज।
एक बीघा।
हाँ एक बीघा में।
भारत कृषि प्रधान देश है और भारत की अधिकतर जनसंख्या कृषि के ऊपर डिपेंड है। तो कौन सा उन्नत तरीका किसान आजकल अपना के और आपकी इनकम को सोर्स है वो बढ़ा सके। राम राम से मैं साथ अरुण थे देख रहा हो jhalko jhunjhunu. अभी फ़िलहाल मैं एक तरबूज के खेत में पहुंचा हूँ और अठी पर निकल रहा तो देखा कि शानदार तरीके से खेत के मायने तरबूज ही लाग रहे हैं और अपने साथ किसान मौजूद ही। तो आप बातचीत करेंगे कि के तरीका से उन्नत तकनीक अपना के तरबूज की फ़सल है देखिए पैदावार में बढ़ाव है वो कर साथ में माल कट्ठे बेच के और के रेट भाव चल रहे हैं, सारी बातचीत आप करेंगे थान वीडियो शेयर कर देना है और लास्ट तक है बने रहना है। राम राम जी, क्या नाम है साहब?
राम राम जी। मेरा नाम राजेश कुमार।
राजेश जी, तरबूज की फ़सल कई सालों कर रहे होते
मैं पाँच साल से कर रहा हूँ सर।
एक भी कम रखी है।
ये पाँच बीघा में।
तो आ, तकनीक कहीं सी तो अपनाई कढ़ाऊँ ते लेके आया के की प्रोसेस है बस सारी जानकारी है बा दर्शकों तक पहुंचो।
प्रोसेस तो ये है कि जैसे इधर वाले जन जो उन्नत खेती करते हैं उनसे सीखा यूट्यूब से या जैसे भी जैसे मतलब जहाँ से भी जो जानकारी मिली उसके हिसाब से करके बाद में इसे तकनीकी से किया जिससे इसमें काफ़ी पानी की भी बचत है और पैदावार में भी और क्वालिटी में भी इसमें फ़ायदा है।
अच्छा मन एक चीज़ बताओ अभी जय आप वॉकिंग करता करता थोड़ी बात करांगा।
हम्म।
तो मन ये बताओ कि इको परफेक्ट टाइम की है तरबूज को बाण को?
परफेक्ट टाइम ये है कि इसके अंदर वैसे तो गर्मी स्टार्ट होती है तब ही ये मतलब तरबूज है वो इसकी क्वालिटी बनती है। परंतु मंडी के हिसाब से और उसके मतलब थोड़ा आगे पीछे का टाइम लेना पड़ता है। और इसको हम दिसंबर से मतलब जनवरी से स्टार्ट करके फरवरी तक लगाते हैं कि जैसे अलग अलग पार्टीशन में लगाते हैं, जिसे बेचने में और जो पैदावार है उसमें मतलब दिक्कत नहीं आती है।
पार्टीशन मतलब के क्यों?
कि मतलब कुछ हिस्सा अपने खेत का जो भी है हाँ जो खेत में जितने अपन तरबूज लगाते हैं उसमें कुछ हिस्से में अपन जैसे जनवरी में लगा देते हैं और कुछ हिस्से में बाद में लगाते हैं, जिससे क्या होता है पहले लगाया हुआ माल है वो मार्केट में पहले चला जाता है और बाद में लगाते हैं वो बाद में तैयार हो जाता है, जिससे
धीरे हम्म। अच्छा मतलब एक जय मान लो कोई पाँच से सात बीघा में लगाना चाहे तो बिक कुछ टाइमिंग को गैप दे के लगा सके।
हाँ उससे उसमें सुविधा रहती है तोड़ने में बेचने में। जैसे अपन एक साथ लगाते हैं तो उसको क्या एक साथ ही वो तैयार हो जाता है।
अच्छा एक चीज़ और मैंने बताओ एक मैंने प्रक्रिया की रहे खेत का मैं कोई की स्पेशल तरीका तैयार करो जाके खेत?
खेत के लिए अच्छी, पहले तो इसमें जैसे मान लो निराई गुड़ाई की जाती है, अच्छी बढ़िया वाली इसमें खाद गोबर की, जो केचुए की और जो पोल्ट्री की, ये सारी मिला कर के इसमें खाद डालते हैं खूब बढ़िया वाली।
हम्म।
और उसके बाद में इसमें जो ट्रैक्टर से है वो बेड बनवा करके और पॉलीथीन बिछा के फिर इसके अंदर बीज की रुपाई की जाती है।
अच्छा बेड बेड से क्या मतलब?
ये जो लाइनिंग बनाई जाती है ना ट्रैक्टर से हाँ ये ये बनाई जाती है।
अच्छा वो दोरो दोरा की बात।
और ये बनाने के बाद में इसमें मल्चिंग बिछाई जाती है। मल्चिंग बिछाने के बाद में इसमें बीज की रुपाई होती है।
मल्चिंग की चीज़ है।
ये जो ये आती है ना, ये जो अपने ये बिछी हुई है, हाँ हाँ इसको मल्चिंग बोलते हैं।
अच्छा या पन्नी पन्नी मल्चिंग बोलेंगे।
और ये ये इसे एक तो इसे घास फूस है वो नहीं निकलता है, और दूसरा क्या है इसमें पानी की भी काफ़ी बचत हो जाती है।
अच्छा आ क्यों लगाई जा? हम्म। अच्छा ये दौरान बजान से पानी बचा सके
हाँ जैसे पानी वेस्टेज नहीं जाता इसमें, जिससे मतलब अब जैसे अपन ने पानी दे दिया तो इसमें दो तीन चार दिन तक पानी देने की जरूरत नहीं पड़ती है, पर पानी एक चौथाई लगता है इसमें।
हम्म, अच्छा एक चीज मन बताओ कि एक बीज वगैरह को भी कोई स्पेशल जगह लेना पड़ा या फिर कोई तैयार करना पड़ा एक वहाँ भी रुपाई के टाइम कोई दवाई वगैरह मिलाना पड़ेगी?
रुपाई के टाइम इसमें कोई भी दवाई की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि जो बीज आता है वो अपन तैयार करते हैं, उसमें इतनी क्वालिटी हाइब्रिड जो बीज आता है तो वो पहले से ही तैयार होता है, उसमें दवाई की ज़रूरत नहीं होती है, इसकी रुपाई करते हैं। उसके बाद में अगर कोई दिक्कत होती है ना, जब फंगस वगैरह की कोई प्रॉब्लम होती है तो उसके लिए ही कुछ ट्रीटमेंट करते हैं।
अच्छा बीज कठे आवे के भाव को आवे?
बीज तो जैसे अपन कंपनी से जैसे आप तैयार करके आता है तो अपने यहाँ जो भाव इसमें क्या है पच्चीस छब्बीस हज़ार से लेकर के चालीस पचास हज़ार रुपये तक अलग अलग कंपनी और अलग अलग वैरायटी का है उसमें। एक बीघा में सात सौ आठ सात सौ आठ सौ ग्राम बीज लग जाता है।
एक मायने कोई बीमारी कौन सी बीमारी मुख्य रूप से देखने मिले खेत में?
बीमारियां तो वैसे क्या होता है, मौसम के अनुसार जड़ में भी कई बार कोई फंगस की प्रॉब्लम आ जाती है, पेड़ ग्रोथ नहीं करता है, या इसमें ये प्रॉब्लम तो छोटी मोटी है उसको तो अपन सोल्व कर लेते हैं। इसमें एक चीज़ होती है, एक जड़ गांठ रोग होता है जो जिसको निमाटोड बोलते हैं, वो अगर आ जाता है तो उससे फसल बहुत ज़्यादा प्रभावित होती है।
के पहचान रहे भी जड़गांठ की?
उसकी क्या होता है, जब पेड़ की जड़ में गांठें बन जाती हैं और जो वो खुराक फसल ज़मीन से जड़ें लेती हैं उसको वो गांठ में ही वो क्या है रुक जाती हैं, मतलब बेल को नहीं मिल पाती है पेड़ को।
अच्छा इसकी रोकथाम कैसी करी जा फिर?
अब रोकथाम इसकी क्या है, वैसे तो बहुत महंगा इलाज है, जब बढ़ जाती है ना उसके बाद से तो बहुत महंगा है, परंतु इसका इलाज यही है कि अपन इसको कम से कम पनपने से रोकें, मतलब ज़्यादा इसमें गहरी जुताई करें और इसकी जो निराई गुड़ाई है वो ढंग से करें, अनर्गल पानी इसमें नहीं दें, शुरू से ही रोकथाम।
अच्छा एक मायने भी कोई लिमिट रखे पानी की?
नहीं, लिमिट की तो बात ऐसी है कि जैसे अब इसकी बुआई करते हैं ना उस टाइम तो ज़्यादा सर्दी होती है तो ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है पानी की, कम पानी की ज़रूरत होती है।
हम्म।
एक बार बीज निकल आया उसके बाद से इसको पौधे को ग्रोथ करने के लिए थोड़ा पानी चाहिए, क्योंकि ज़मीन सूखती नहीं है इसके मल्चिंग के नीचे। जब तरबूज लगने के बाद में इसमें पानी की डिमांड ज़्यादा होती है थोड़ी।
अच्छा ये तरबूज चालू है कताक दिन बाद तरबूज चालू है?
तरबूज अब देख लो, अब जैसे मान लो कि कम से कम उसका टाइम होता है साठ दिन के बाद में इसमें स्टार्ट होता है। वैसे क्या होता है, फिक्स इसमें नहीं होता, मौसम के अनुसार दो पाँच दिन आगे वो पीछे हो जाता है, क्योंकि मौसम अनुकूल होता है तो जल्दी फ्रूटिंग आती है, मौसम अनुकूल नहीं होता है तो फ्रूटिंग धीरे आती है।
अच्छा एक चीज़ मैंने बताओ चाहे मान लो एक बीज से बात कर लें एक बेल के कतोक अंदाज़ा माल उतर जा कता तरबूज लाके।
अब ये देखो उसमें फिक्स नहीं होता है, क्योंकि खेती में सबसे प्रॉब्लम तो यही है कि फिक्स नहीं होता है। जैसे मान लो कोई बेल है, उसने अच्छी ग्रोथ कर ली और टाइम पे फ्रूटिंग आ गई ना, तो उसमें तो अब एक बेल के तो दस तरबूज भी लग सकते हैं, कोई बेल के एक भी नहीं लगता है।
मैंने बताओ चाहे मान लो वो तरबूज मैं देख रहा हूँ वो काफ़ी लंबो बड़ो तरबूज है यो लगभग मेरे ख्याल पाँच किलो का आसपास जो है।
हाँ। हाँ। हाँ।
और साथ में ही जो दूसरो तरबूज है ठिन बात बात करा तो वो छोटो तरबूज है।
हाँ।
तो एक मायने अया फ़र्क क्या है कि भाई कई बड़ा ही कई छोटा ही।
हाँ। वही है, बेल की जो ग्रोथ है वो और मौसम पे डिपेंडेंट भी होता है।
एक मायने ग्रीन हाउस को भी कोई रोल रह सके तरबूज की बेल में?
नहीं, तरबूज में ग्रीन हाउस का रोल इसलिए नहीं होता कि इतना प्रॉफिट तरबूज में नहीं होता जितना खर्चा और मेहनत पॉली हाउस में होती है, क्योंकि तरबूज एक बार ही लगता है। पॉली हाउस में तो वो फ़सलें ज़्यादा सक्सेस होती हैं जो क्या है कि लंबे टाइम चलती हैं।
बार बार चलती नहीं
हाँ, और क्लाइमेट से उसको फ़ायदा हो। जैसे मान लो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आज गर्मी के अंदर गर्मी सहन नहीं कर पाती हैं, तो पॉली हाउस में वो गर्मी सहन करेंगी तो वो अनसीजनेबल फसल देता है।
अच्छा अच्छा यही कारण है पॉली हाउस।
हाँ, पॉली हाउस का यही कारण है कि फसल को जो बाहर की गर्मी है, सर्दी है या प्रकृति की जो नुकसान होता है ना, उसको कुछ परसेंट बचाने के लिए मतलब काम करता है वो।
अच्छा एक मैं बात कर लें माल बिकबा की तो एक मायने कसो के प्रॉफिट है और माल कैसी बेचो थे?
माल देखो, बात ये है कि वैसे तो माल है वो मंडी में बेचना पड़ता है। देखो लोकल में भी हम बेचते हैं पर मंडी में बिकता है तो मंडी में क्या होता है, थोड़ा माल है तो अपन छोटी मंडी में भी बेच सकते हैं, और ज़्यादा माल है तो अपने को ये सोचना पड़ेगा कि बड़ी मंडी में जहाँ की भाई जहाँ इतनी माल की खपत हो वहाँ बेचना पड़ता है। और इसमें सबसे मोटी बात यह है कि क्वालिटी के हिसाब से जाता है।
क्वालिटी?
क्वालिटी जैसे मान लो एक बड़ी साइज़ का तरबूज है, बढ़िया है, एक जैसे मतलब इसमें हल्का या छोटी साइज़ है या अलग सा है तो उसकी ग्रेड अलग ग्रेडिंग करके ले जाते हैं हम, तो उसमें क्या है उसकी अलग अलग रेट निकलती है मंडी में।
अभी फ़िलहाल बात करा रेटा की तो कसी के भाव मिल रहे हैं।
अभी जो अच्छा तरबूज है वो नौ रुपये से नौ दस ग्यारह रुपये मंडी में चल रहा है।
तो आ रेट कसा की किसान के खर्चा के अकॉर्डिंग ही कोनी?
अगर इसमें यह होता है कि अगर उत्पादन अच्छा होता है ना भाई, अगर किसान ने किया है उत्पादन अच्छा है और ये स्टेबल अगर ये रेट मिलती है तो इसमें उसके नुकसान नहीं है।
भैया जो फ़िलहाल आप फ़सल करना चाहो बन के करना चाहोगा?
बन कहना चाहूँ कि अपनी जो ज़मीन है उसके कुछ हिस्से में, ये नहीं कि बहुत भागदौड़ में करें, उसकी पूरी जानकारी लें, इधर उधर से लोगों से लें, जहाँ से भी जो नॉलेज जैसे संभव हो सके उसका पूरा नॉलेज लेकर के और इस फील्ड में उतरें और अपनी ज़मीन का जो खेती करते हैं खेती करते हैं वो अपनी ज़मीन के कुछ हिस्से में इसको करें।
अच्छा अभी जो अ, अ, सरकार से भी थान कोई इस चीज़ को कोई अनुदान वगैरह कोई सब्सिडी वगैरह मिलेगी?
अभी नहीं सरकार से जो अपने ड्रिप सिस्टम ये पाइप वगैरह ये जो फिल्टर वगैरह का जो सिस्टम है ना, वो लगाने के लिए सरकार से सब्सिडी मिलती है। जैसे उस श्रेणी के आधार पर 50 परसेंट से लेकर के 70 परसेंट तक उसमें उसको छूट दी जाती है।
फसल के ऊपर कोई?
फसल पे इसमें ऐसा कोई रूल नहीं है। फसल में तो जैसे बीज है, खाद है, ये जो भी कोई अपन दवाई वगैरह है या जो भी चीज़ें हैं वो तो अपने को खुद ही मैनेज करनी पड़ती हैं।
तो एक मायने फसल पर भी कोई मुआवजो या फिर अनुदान या फिर कोई सब्सिडी होनी चाहिए किसान का खर्चा का अकॉर्डिंग।
अगर ऐसा होता है तो किसान है वो की जो ज़िंदगी है वो काफ़ी आसान हो जाएगी और उसका उत्साह भी बढ़ जाएगा, क्योंकि वो सिक्योर हो जाएगा कि अपने को इसमें नुकसान नहीं होगा कि भाई बाई चांस प्रकृति से किसी कारण से किसी बीमारी से अगर नुकसान हो गया तो मैं क्या करूँगा। और इस नुकसान की वजह से बहुत से किसान एक बार करते हैं, किसी प्रकृति का प्रकोप या अनजाने में कोई दिक्कत हो जाती है तो फिर वो दोबारा नहीं कर पाते हैं।
सिंचाई की क्या प्रोसेस रहेगी मायने?
सिंचाई की यही है कि इसमें ड्रिप सिस्टम पाइप लगी हुई है मल्चिंग के नीचे।
अच्छा एक मायने और ये दोहरा मायने पाइप लग रही है?
हाँ, इसके नीचे ये प्लास्टिक है, इसके नीचे पाइप लगी हुई है।
बीसू ड्रिप आवे।
हाँ, ड्रिप से जुड़ा हुआ मोटर चलाते हैं और ऑटोमेटिक इसमें पानी चलता है।
तो साथ में फुहारा भी लगा रखेंगे।
फुहारा इसलिए लगा रहे हैं कि अब गर्मी बढ़ गई, तो गर्मी बढ़ गई तो ये जो तरबूज है इसमें पक गया है, कुछ परसेंट नहीं पका है।
हम्म, हम्म।
तो अब इसमें क्या है कि ठंडा टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए ये पानी दिया, ऊपर से पानी दिया जा रहा है, जिससे जो तरबूज वो पक रहा है ना, वो गर्मी का प्रभाव ना वो अपने हिसाब से पके।
अच्छा एक एक महीने जो तरबूज मन अभी थे दिखाओ कि भाई ओ देखो आ निशानी है पकबा की और यो अंदर से जब आप फोड़ के देखांगा तो भाई तैयार है या कोनी है बात चीज को प्रैक्टिकल अभी करके आप देखांगा।
ये है, ये इसमें पीलापन का निशान है और ये है, ये तरबूज पका हुआ है।
देखो नाको दिखाओ।
आ, ये नाकू इसका देखो, ये सूखने लग गया ना, और ये देखो ये पीलापन आ गया इसमें और ये पका हुआ लाल निकलेगा।
हाँ। हम्म। अच्छा कंफर्म है?
हाँ, कन्फर्म है।
बिल्कुल अभी देखो अभी टेस्ट आपा करके देखांगा भाई किसान ने जो परख है बा कंफर्म है कि।
हाँ। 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 आ देखो साहब,
एक बार ना जब फसल यदि शानदार हुआ है तो कत्ती के अंदाजा फसल उतरे लगभग अपन बात करें एक बीघा से।
ये इसमें ऐसी अगर अच्छी फसल होती है, अच्छी साइज़ होती है, तो इसमें क्या होता है, जो फ्रेश माल है वो 40 से लेकर के 60 कुंटल तक एवरेज।
एक बीघा।
हाँ, एक बीघा में 40 से लेकर के 60 कुंटल तक माल निकल आता है। वो बढ़िया उत्पादन होता है। कई बार ईयर केस में उससे ज़्यादा भी हो जाता है और देखो हल्की होती है तो कम हो जाता है, परंतु नॉर्मली 40 से लेकर के 60 कुंटल तक इसके अंदर उत्पादन माना जाता है।
बिल्कुल जय आप किसानों बातचीत करिए भी आधार पर थारू के मानना है कि भी सरकार ने कौन सा इंतजाम करना चाहिए ताकि किसान की जो स्थिति है वह और मजबूत हो सके।
साथ में ही ते खड़े हुए वीडियो देख रहे हो, आ चीज़ जरूर कमेंट बॉक्स में मेंशन करोगा और आसपास की खबरों में अपडेट रहने के लिए झलको झुंझुनू के साथ यहीं बने रहो। राम राम।